आज आप इस वीडियो में जानेंगे कि आश्विन मास कब से शुरू हो रहा है और 15 दिन होती है इसमें पित्र पूजा और इसका नियम और इसमें आप क्या करें और क्या ना करें तो चलिए भक्तो शरवन करते हैं आश्विन मास हिंदू कैलेंडर का सात्वा महिना है आश्विन महिना पितर और देवो की पूजा के लिए विशेश है आश्विन क्रिश्न प्रतिपदा से अमावस्या तक पित्रों के लिए तरपंड पिंड दान स्राद ब्रामण भोज आश्विन महा में जीतिया शरटपूर्णिमा जैसे महत्पूर्ण प्रत और पर्व होते हैं अब मैं आपको पताने जा रही हूँ कि आश्विन महा कब से शुरू हो रहा है इस साल आश्विन महा का प्रारम 30 सितंबर दिन शनिवार से हो चुका है इस साल पित्र पक्ष 29 सितंबर से 14 अक्टूबर तक है अब मैं आपको पताने जा रही हूँ कि आश्विन महा में आप क्या करें और क्या ना करें पहला आश्विन महा धार्विक और पूजा पार्ट के डिस्टी से काफी महत्पूर्ण है कि पूरा कृष्ण प्रित्र प्रक्ष होता है और उसकी बात की दस्तितिया मातुर्गा के लिए है ऐसे में इस पूरे माहा तामसिक बस्तुओं के सेवन से परहिच करें मांस, मंदीरा, लहसुन के आज आधी ना खाए दूसरा इस पूरे मांस में बैगन, मूली, दूद, ना करेला, बासी भोजन, आधी का सेवन नहीं करना चाहिए इससे स्वास्त मंदी समस्या हो सकती है तीसरा आशिन माहा में ब्रह्मचर्य के नियुमों का पालन करें असत्य ना बोले और दूसरों से घणा ना करें दूसरों पर खोध ना करें चौथा इस माहा में स्वास्त के प्रतीला परवाही ना करें इस माहा से मौसम बदलता है गर्मी कम होने लगती है और सर्दी का अगमन होने लगता है अधिक ठंड और गर्म से बचना चाहिए अब मैं आपको बताने जा रहे हूँ कि आशिन माहा में क्या करें पहला इस महा में पित्र को प्रसंद करने के लिए तरपन स्राथ आदी करें पित्र दोश मुक्तिक के उपाय करें दूसरा शार्दिन अवरात्री का वरत रखें माद दुर्गा की पूजा करें और दुर्गा शब्त शती का पाठ करें तीसरा आश्विन महा में दान करें इसस